कि अपना लाइब अस्टार्ट हो गया जाए आज यह जल्दी जल्दी पहले थोड़ा वेट कर लेते हैं सब और मैं थोड़ा यहां पर चैट सेट कर लेता हूं तकि आपके मैं चैट पड़ सकूँ सब्सक्राइब कर लेता हूं तो सब्सक्राइब कर रहा हूं अपने चैट अहां सो आगया मारा चैट तो हेलो सबीको हेलो हेलो फस्ट विसालाइब फ़र्स पर्स शूजल सहनी यहलो सबीको हेलो हेलो एम वेटिंग पर लाइव एप्राम 4 4455 जागे हैं फाइनल लाइन फाइननल फाइनल फाइनल लाइव आ गहा है योरव पीज पीज नहीं बिल्कुल प्रीया मैं पर स्था हांजी है है विच पेपर मैं यहां पर कार्टरिज पेपर यूस कर रहा हूं चलो अभी थोड़ा बात कर लें प्लिज टेक माइन सौरव शर ग्रेट मेठेट से बनाओ प्लेज हंजी जरूर ग्रेट मेठेट से बनाऊंगा विच पेपर मैं कार्टरिज पेपर यूस कर रहा हूं विल यू यू यूज ग्रीड ब्रो हाँ ग्रीड यूज करूंगा लव यू भाई लव यू टू ब्रो पीज मतलब कमिशन आट वर्क के लिए के लिए इस के लिए हां उसका चार्ज है आप मुझे इंस्ता में मैच्ज करना यंक्र आपको पूरा बता दूंगा क्या चार्ज करता हूं मैं सब्स्मूद और रव कार्ट्रेज पर मिडियम सर्फिस चाहिए हमको ज्यादा रव भी नहीं चाहिए ज्यादा स्मूद भी नहीं चाहिए तो डिस्क्रिप्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् भाई आर्ट लाइन या स्टेटलर आप कमेंट करो आपको किस पर चाहिए आपके पास जो पैंसिल होगा मैं उससे बनाऊंगा आप बोलोगे कि नट्राज या फिर नट्राज का पैंसिल अप्रा का पैंसिल कुछ-कुछ मिक्स करके बनाओ तो मैं वह भी बना दूंगा है हेलो हेलो आर्ट लाइन प्रीज प्लीज हाँ ज़रूर अब आर्ट लाइन से बनेंगे क्योंकि सभी के पास तो आर्ट लाइन हो गई जिसके पास स्टेटलर वह वह यूज कर सकते बिलकुल केमलें का मेरे पास नहीं है ब्र पर मिल जाएगा अब जाके वहां से डाउनलोड करो और देखो और यह वाला फोटो है देखो यह फोटो मुझे काफी अच्छा लगा क्योंकि इसमें जो हैंड है यह जो भी अच्छा लग रहा है और इस फोटो का हम पोट्रेट में नहीं हम इसे लैंडिस्केप में क्रॉ जो बीष्टा सर इसकेच और कलर सभीके पाथ सायद मेंसिल केच नहीं होगा तो पैंसव संभेट से बनाएंग्स अबनाये बहना और भुकर गरएट सेफिए पूरा बनाओंगे ब्रों ने पूरा नहीं पूरा तो जर्वत निया पूरा मजा भी ने आएगा तो उत्ता चोटा करते नहीं बनेगा आई है तो आप बिल्कुल कमलें का पैंसल यूज करो बस आपको देखना है कि इसमें कौन सा ग्रेट उसमें टैन क्रेट भी आते हैं तो जो जो मैं ग्रेट बतते जाँगो उससे आप यूज करते जाना आज किस वीडियो में फ्रेंट् आपको मैं थोड़ा सा कैमरा को उपर कर लेता हूं कि यह ताकि अभी पेज बिल्कुल क्लियर नजा रहा है कितने सब्सक्राइबर हो गए वे कितने सब्सक्राइबर हो गए वैल्ग कन्य विडियो वाला भी मैंने वीडियो जानवारांस किया है तो उसमें भी आप कमेंड करो शेर करो अपने फैमिली में शेर करो अपने फ्रेंड्स को शेर करो बिल्कुल अब गिव हम प्लेज पेपर है कि अ पले गीटार हँम प्लेग करें हमारे ब्लॉग वाले चैनल तो है कि सर आई हैब टू स्टडी सॉरी कोई बात नहीं ब्रतर मैं यह वीडियो अप्लोड कर दूंगा अब फिर देख लेना वीडियो अप्लोड होने के बाद तो एक सेक्ड में थोड़ा और थोड़ा सा सेट अप जमाहिं लेता हूं करोगे मैं अभी यह वाला यह लाइब सेशन कंप्लेट करके मैं आठ रिव्यू पर काम करूंगा पूरे सर्च करूंगा कौन-कौन आठ भेजे हैं किस-का मलब कौन-कौन भेजे हैं सब नाम वांग सब सेट करूंगा वीडियो आडिट करूंगा उसके जल्दी मिल जाएगा को एक दो दिन मिल जाएगा आज तो कंप्लेट नहीं होगा क्योंकि काकी लोगों के नाम आए हैं और फर्स्ट आर्ट रव्यू होगा हमारे इस चैनल पर तो थोड़ा टाइम लग सकता है सर माइनेम इस माधाराव कनूंगो हलो माधाव सर्ट मेकनिकल पैंसल नहीं है तो आप टूबी पैंसल यूज करो तूबी या एजबी पैंसल यूज करो और उससे ड्रॉप करो लाइटिंग ज्यादा ही हो गया था तो मैं थोड़ा कम कर रहा हूं तो सभी का पेपर पैंसल रैडी है पैंसल अच्छी तरीकी शार्ट कर लो और फोटो को किसमें लेंगे हम तो ड्रॉइंग ग्रिट फॉर्ड आर्टिस नाम का एक एप है उससे हम फोटो को ग्रिट बनेंगे फोटो में तो यह रहा एक सकंद आपको फिर से दिखा देता क्या क्लिक होगी है प्लेज रिप्लाइ माइ कमेंट स्वरी मैंने पढ़ानी उपर लिया है विच मैकनिकल पैंसल आप कोई भी उज़ सकते हो मेरे पास तो एक यह है सकूरा का है और एक है यूनिबॉल का तो सकूरा का तो काफी लाइट चलता है तो मैं यूनिबॉल का इसलिए यूज करूंगा ग्रीड के लिए और ये डार्क चलिए ताकि आपको अच्छा दिए या फिर एक काम करूंगा मैं ग्रीड भी इसी डार्क पैंसल से बनाऊंगा ताकि आपको अच्छी तरीके से नजर आए यह वाला जो एप है ड्राइंग ग्रीड फॉर्ड आर्टिस्ट जो यह देख रहें यह एप से मैं बनाऊंगा काफी लोग पुस्ते की कौन सा एप यूज करते हो ग्रीड के लिए तो मैं यह वाला बनाऊंगा तो इसपर क्लिक करते हैं और यहां से ध्यान से देखना फ्रें पर क्लिक करेंगे क्योंकि हम वर्टिकल यहां पर नहीं बनेंगे क्योंकि वर्टिकल साथ उत्ता मचाना है पेस काफी छोटा हो जाएगा इसलिए यहां पर मैं हरी जो बनाऊंगा और यह फोटो को मैं यहां तक क्रॉप करूंगा देखना आप पर हेंड है वोही तक बनाएंगे हम यह को इसके इतना मैंने सब्सक्राइब किया है और उसके बाद थोड़ा इसको इसको आपको प्रेपर बनाएंगे तो इतना समझ मैं आया फोटो से कहां से फोटो लेते हो मैं इंटेस्स यालोड करता हूँ और एक और गेटी करके है वहां से कापी ज्यादा अध्यू का लेटी का इमेज मिल जादा तो वहां से भी डाउनलोड कर लेता हूं अध्यू चेलिए सबसे पहले तो ग्रीड बना लेते हैं फ्रैंट्स ग्रीट बनाने में किसी को दिक्कत तो नहीं या फिर कुछ प्रॉब्लम आती तो कमेंट करो जूरूर्ड मैं सौल करूंगा तो सबसे पहले तो ग्रीट बना अगर आप भी पेपर पैंसल लेकर बैठे हैं तो जल्दी से ग्रीट बना लो तो आप देखो मैं किस तरीके से बनाता हूं होरीजोंटल जैन मैंकरिनिकल पैंसिल सेल सेलो बॉल टूपवंट जिरो हां बिल्कुल यूज करो मेरा प्रॉब्ल बना लूँ क्या लिख आपने अब ग्रीट बना लो तो सबसे पहले पेज को मैंने एसे रखा और सबसे पहले मैं टू-टू-सेंटीमेंटर मार्ग करता है यहां पर तू-सेंटीमेंटर का ग्रीट बनेंगे थैंक्यू सो मज्च अनामिक का अच्छा किसी और को बोढ़ है तो हेलो आई सब्सक्राइब पॉर थ्री आईटी थैंक यू सो मज़ ब्रदर इतना सपोर्ट करने के लिए थैंक यू सो मज़ थैंक यू थैंक यू रमेश कुश्वाहा अचे विए मैं ग्रिट नहीं बनाई सो अभी हमारे साथ बना लेजिए हैं कि सबसे पहले मैं आप डूरो संटिमेटर मार करता हूं जाहिए अपर रखो आप और टू टू संटिमेटर जहां आप दिखेंगा तू फिर ये फॉर पर मारे मार किया फिर सिक्स पे एट पर तैन 12, 14, 16, 18, 20, 22 और थोड़ा साइट करते हैं या पर 24, 26, 28 तो जैसे हमने इस साइट मार्क किया सेम इस साइट भी मार्क कर लेंगे और फ्रेंट जो चैनल पर नए है चैनल को ज़रो सब्सक्राइब कर देना और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया फ्रेंट लाइक कर देना जो एक डिसलाइक भी मिल गया है हमें सर मैं ग्रीड नहीं सर मैं ग्रीड नहीं बनाओंगा सर होगा क्या लिक्या आपने समझ भी नहीं आया मुझे कि आई कैन से यूटूब मेक थैनोज राइं हां काफ़ी लोगों ने कमेंट किया थैनोज का और मैंने जो वोट वाला डाला था उसमें भी सबसे ज्यादा वोट थैनोज कोई मिला था सबसे पहले ग्रेट बना लो फ्रेंट्स आप भी बिल्कुल अलाम से बनाओं कोई जल्दी नहीं है क्योंकि आउंटलाइन ही काफी ज्याद जरूरे अगर आउंटलाइन आपका सही बना तो उसके बाद आप उस पर इता भी रियलिस्टिक सेडिंग कर लो या फिर कलर से बना लो या फिर कोई जूम ना उतना मज़ा ही नहीं आएगा तो आउंटलाइन पर अच्छे से ध्या लाइक बढ़ाते जाओ आपके लाइक करने से ही काफी ज्यादा इतने देर तक हम टिक पाते हैं नहीं तो सारी डिस्लाइक करेंगे तो फिर तो अब पसंदी नहीं करें तो फिर सरे ऐफोरणि इसमूद बाला यूज कर सकता हूं हां बिलकुल कर सकते हो बो पर इने लाइक किया है आपको अच्छे से समझ में आ रहे हैं जो मैं समझा रहा हूं तो आप जरूर सपोर्ट करना कि यहां पर मैं सिंपल से ग्रीड बनाते जा रहा हूं जो भी साथ में कर रहे हैं साथ में जस्ट ड्राइंग कर रहे हैं वो भी जल्दी से बना ले मनलब बिलकुल आराम से कोई जल्दी नहीं मैं वेट कर सकता हूं तो इस में इस आउंटलान में थोड़ा डिटेलिंग होगा फ्रेंट्स तो अब बिलकुल ध्यान से देखना मैं किस तरीखे से बनाता हूं जल्दी से ग्रीड बना लेता हूं मैंने इसलिए ग्रीड अभी बना रहा हूं क्योंकि अगर किसी को डाउंट होगा ग्रीड बनाने हो कई बार दिक्कत होता है हम पॉट्रेट में तो बना लेते हैं लेकिन होडिजॉन्टल में कैसे बनाए लोग कन्फ्यूज जाते हैं तो स्टार्टिंग करना है इसमें अब कॉपी की स्टार्ट करो स्टार्टिंग से मार्क करना स्टार्ट करो और देखना की मैं आपको ग्रिट यहां पर गिन के बता दूँगा स्टार्टिंग से मार्थ करना आप टूटू सेंटिमेटर का वर्टिकल भी और होरिजॉंटल भी उसके बाद आप देखना जैसे यहां पर कॉलम में आपको रुख जाना है लव यू भाई थैंक यू सो मच खुश्बुशिंग थैंक यू थैंक यू करने में वाच ताइम बढ़ता है क्या हां बिल्कुल बढ़ता है क्या साथ आपका भी चैनल रहे यूट्यूब पर अगर कुछ डाउट है तब पुछ लेना बिल्कुल इस टाइम तो रखता है ग्रोह होने में लेकिन हो जाता है तो अब मैं होरीजॉंटल के लिए जो लाइन आएगा हमारा होरीजॉंटल लाइन वहां पर मार्क कर रहा हूं 16 18 20 भाई तुम्हारा नाम क्या है मेरा नाम पंकज पंकज साहु है काफी लोगों को अभी तक नहीं पता है मुझे पहचानते हो क्या खुश्बुशिंग अभी तो मैं नह प्रोफाइल भी दिख रहा है साथ मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि थोड़ा दोर से देख रहा हूं मेरा सिस्टम फ्रदूर है और प्रोफाइल इतना छोटा है कि मैं नहीं पहचान पा रहा सब्सक्राइब कि एक सेकंड वेट वेट मेरा नेट डिस्कनेक्ट हो गया है सिस्टम का कि नेट आप्स की एक वाइफाई राइब लाइव को बना कि वाइफाई ओन करें इसमें वाइफाई अचांड नीचे जाओ मैं लाइफ कर रहा हूं एक सेकंड एक सीकंड वेट करना अधा ब्लाना वाइफाई आण करें ठीक है तो तो अब है कि अगया है तो अगर बड़ों के तक है कब तक लाइब रहोगे मैं साथ छे वजे तक छे पंद्रह तक अग्या है अग्या है यह बस हमारा ग्रेट कंप्रेट हो गया है अग्या है तो इसे पहले में जल्दी से कंप्रेट कर लेता हूं फ्रेंड्स अग्या है तर्फ प्लेंडिंग विद्ट स्टंप नो ब्रस ओकी जरूर्ड पेपर स्टंप से भी बनाएंगे हो जो चैनल पर मतलब लाइव अभी नहीं आरे सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स सपोर्ट करना इट्स आटेड़ को सब्सक्राइब जरूर करना है तो यह कंप्यूट होगी है बस दो लाइन और है फिर उसके बाद बताओंगा मैं ग्रेट कहां से स्टार्ट करना है कहां से ड्रॉ करना स्टार्ट करना है कि यह हमारे ग्रेट बन गया है तो यह अपना ग्रेट और अब और अब ड्रॉ करने स्टार्ट करतें चलिए जो आपका विडियो में कमेंड किया था मैसी मैंने मैसी की ट्रॉइंग करी आचा आचा अचा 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 चलिए तो सब ने यहां तक बना लिया सो इसके आगे का प्रोसेस देखते हैं हम किस तरीके से से आउंट्लाइन बनाएंगे सबसे पहले तो आपको जिन्हों ने भी यहां पर सलेक्ट निक किया जैसे यहां पर यहां पर देखना साइज वन सेल लिखा है मतलब एक बॉक का साइज किता होना चाहिए तो हम यहां पर रखेंगे ट्वेंटी एम मतलब तू सेंटिमेटर और 40 mm करेंगे तो 40 cm हो जाएगा तो यह धियान रखता है कि आप यहां पर टू जीरो करें टू सेंटिमेटर में ऐसा नहीं कि टू सेंटिमीटर हो तो टू एम यह क्योंकि एम में में दिखा रहा है उसके पार यहां पर सिंपल से आपको यहां पर क्लिक करना आ शो ग्रिड सेंट अब तो सबसे पहले अपको देखना है कि जो थैनोज बना वसक उसका आई कहां पर यह फोटो उत्ता ज्यादा क्लीन नहीं है मैं और तो और क्लीन इस का फोटो डाउनलोड करूंगा सर्च करूंगा तो देखेंगे इस एफ पोर हाँ एफोर साइज का पेपर एफोर साइज का पेपर हाउ टुगेंट क्लाइंट हाउ टुगेंट क्लाइंट पॉर कमिसंट वर्क मैं इस पर वीडियो बना दूंगा ऑल दबेस्ट भाई ड्राइंग के लिए बहुत अच्छा सा ड्राइंग करना पिक्चर से भी रिलिस्टिक हाँ जरूर अपना ट्राय है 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 सब새 पहले हम यहां से स्टार्ट करेंगे यह जो आई है देखिए यहां पर आ रहा है तो मस्किंट करते हैं है और अब ध्यान से सकोन करते हैं करते lucky default ऐपन 203456 करते हैं प्रण पहले सबस्क्राइब हम काउंट कर लेते हैं यहां पर हमारा है यहां से 1 2 3 4 5 5123 यहां से यहां पर हमारा आई आएगा यहां से हम बनाना स्टार्ट करेंगे और मैं विडियो थोड़ा जूम कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे क्लियन से दिखें आप अच्छी तरीके से समझ पाए तो यह इतना जूम सही रहेगा सो अभी बिल्कुल ध्यान से देखना फ्रेंट फोटो थोड़ा ब्लर है सो इस चीज़ को आप कैसे ड्रॉक कर सकते मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा यहां पर मैं फोटोग्राफ भी रख दिया हूं सो सही है आर यू एजुकेटेट है हाँ मैं बी से कंप्लेट कर लिया हूं एमसी यह लास्ट यहार मेरा सो मैं एमसी पढ़ रहा हूं हाँ हाँ एजुकेटेट क्या आपको क्रिकेट का तो मुझे नहीं पता प्लिज आयम यूजिंग एवन साइस पेपर सो एवन साइस के लिए तो काफी अलगी ग्रिट बनाना पड़ेगा फ्रेंट सो इस वीडियो में मैं एवन साइस का नहीं बता पाँगो कि वह सिर्फ ब हों उसलिक करना है एफेक्ट में जाना है और फिस ब्लैक और क्लिक करों कि तो हमारे जी ब्लैक जब्लैकेंवाइट में समझाते है तक कि आपको अच्छी तरीकी से समझ में हैं तो सबसे पहले देखना प्रेंट यहां पर ज्यादा हुआज तक रिन नहीं है तो उसकी काई विर्फ भी बनाएंगे सब ध्यानसे देखना। सबसे पहले तो ये वाला लाइन जो दिख रहा हमें पहले उसे ड्रॉआ करते हूं दो यह वाला लाइन ऑक्स है उसके देख यहां तक कवर करता है यहां तक सबसे पहले मैं रटेटे से देखना और आपको फोटोग्राफ में अच्छी तरीके से समझ में नहीं आ रहा है तो जो मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूं उस लाइन को फॉलो करना तो आप पर्फेक्ट इसली बना पाएंगे सर मैंने पढ़ाई कर दी है सो वैलकम टू आर स्ट्रीम सो यह आइब्रो का हम लोग इसमें आइब्रो तो नहीं है वैसे लेकिन जो आपके ऊपर जो शेडव पढ़ रहा उसका है उसके बाद यहां पर देखना आई मैं किस तरीके से ड्रॉ करता हूं हलाकि मुझे यहां अच्छी तरीके से नजर नहीं है लेकिन एक होता है कि हम अंदाजा लगा कि कुछ भी ड्रॉ कर सकते थोड़ा बहुत है तो अभी आप ध्यान से देखना है तो लाइन में बना रहा हूं किस तरीके से उसे कैसे फॉलो फॉलो करते जाना बस उसे है तो यह आई का शेप मैं ऐसे बनाया हूं और जो आई के निचे तो टोटो को शेडिंग है मैं आप इस तरीके से शेड़ कर लेता हूं आईबोल के थोड़ा इस तरीके से में बना ले तो देखो आईबोल किस तरीके का है तो यह छोटा सा आई बनेगा हमारा और आई के जस्ट नीचे थोड़ा शेडिंग है और उसके जस्ट और नीचे इस तरीके से देखो यह आई रहा यह थोड़ा नीचे शेडिंग वाला पार्ट है और यह जो नोस के साइड में जो यह वाला पार्ट है तो इत्ता ड्रा हुआ चार्जिंग खतम होने वाला है ब्रो तो चार्ज कर लो कोई दिक्कत नहीं और आप यह स्ट्रिम जो मैंने लाइब में सिखा रहा हूं वो बाद में भी देख सकते हैं मैंने आपके चैनल को फाइब सब्सक्राइब बढ़ा दिये हैं फैमली के सारे मेंबर की मुबाइब तो थैंक्यू सो मच खुल बूसिंग इसी तरह की से सपोर्ट करते रहा तो हमारा चैनल भी थोड़ा आगे जरूर जाएगा तो अभी देखिए आइस इत्तर रहा हुआ है कि काफी ज़्यादा हम जब मैं भी रॉइन सिखता था मतलब सुरू से खुद से सिख्क्राइब तो मैं भी सुच्छा था कि किसी का एक्जर्ट रियाल टाइम देखूं कि किस तरीके से बनाते हैं आपको मिल रहा है यहां पर तो यह आइस है यह आई के आईट साइट का ए कि का है यह इस तरीके समने बना गया अब देखो यहां पर यहां पर तो उसके नोस से नोस के ऊपर थोड़ा एक लाइन बनता तो वह चीज़ बनाते यह चीज़ दिखाता है फ्रेंट की जो पर्षन है वह एंगरी है तो यहां पर रिंकल्स दिखते हैं प्रंट जब कोई परड़े आप इसका जरूर देखना सो यह एक सेकंड ने टॉप को अगरी है तो यह है अपना हुआ फिर हम सेकेंड आई की साइट जाएंगे प्रेंट अब सेकंड आई में देखना किस तरीके से कर्व होते वे गया है और बॉक्स के इस इस से को टाज कर रहा है इस इस से क मेरे जफेदर ना कि हम यहां से बनाएंगे एक लैवल match करना तकते था हुआ है यहां से यहां से यहां से इस तरीका से लैन बनाकर कि यह थोड़ा उपर का लाइन है थोड़ा हलका सा आइब आइब्रो की तरह शेडिंग है वो बनाएंगे और यह लाइन जाएगा सीथा आई यह ड्रॉ होगा इससे तो यह आई पर मैं आई ड्रॉ कर लेता हूं यह देखिए आपको फोटोग्राफ में नहीं दिख रहा होग लेकिन आप मेरे आउंटलाइन को देखेंगे तो समझ जाएंगे कहां पर है सो यह आइबॉल भी मैंने बना लिया और आई के नीचे थोड़ा डार्क टॉन है फ्रेंट सो डार्क टॉन मैं इस तरीक से दे देता हूं कि यह देखिए हमारे जो फेस अभी से एंग्री होने लग रहा है लब एंग्री एक्स्प्रेशन सो एक सिंग हां सौरफ जसी को मैं जानता हूं सौट आप टू हमांसो कोहल लब यू ब्रो थोड़ा फेमस नहीं पर बहुत अच्छे से फेमस हो जाओ और बेस्ट ड्राइंग बहुत अच्छा लग रहा है थैंक यू सो मुझ थैंक यू थैंक यू तो 33 लाइक वह हुआ फर्स टाइम सब्सक्राइक आप सभी को अ कि आप यूनिव और कर रहा हूं आप कोई भी उन्स कर सकते हैं अगर आप तो आप सिंपल लाइट पैंसल का यूज करो अच्छे तरीके से शार्प करो कोई भी पैंसल चलेगा अब देखना मैं नोस ड्रॉव कर रहा हूं तो यहां पर ध्यान से देखना फ्रेंट मैं बिल्कुल अच्छे से एक्स्प्रेंट कर रहा हूं यह अगर आप अच्छे से सि और रहा है क्या मैंने स्टार्ट करकी जीए सो यहां मैं नोस ड्रॉव करता यहां से देखना यहां से स्टार्ट हो रहा है यह जोड़ा सा यह जादा रहा चूंड लाइन ट्रॉण मर्जार में जित्ता इदर छोड़े उससे थोड़ा जदा मार्क करते हैं सो यहाँ पर मार्क हिए अब दीकिए इधर से बनाने सर्फ Baz जो एक लाइन लाइन दिखरहा है यह दिखिए यह को र geschoo यह जो एक लाइन दिख रहा है यह दिखिए और यह नीची वाला पॉर्ट्शन जिस पर डार्क टॉन मिलते हैं डार्क टॉन करना रहते हैं हमको तो यह तो सौरी पता नहीं कैसे पिर डिस्करेक्ट हो गया क्या दिक्कत है पता नहीं तो इपता आपको सेहीं दिखने महल का सुजूम करता हूँ बस लग रहा होगा तो सौरी पता नहीं कैसे आप लाइन हो गया था सर वाट इस दा एम एम आफ्रेट तू टू ट्वैंटी में मतलब टू सेंटिमेटर तो इत्तर रहा हुआ और यहां पर आप देखना फ्रेंट्स नोस तो अब समझ गया होंगे लोग उसके जस लाइन से एक एक फेस एक्सप्रेशन सा जो फेस एक्सप्रेशन में काफी ज्यादे इंपॉर्टेंट होता है यह लाइन क्या है तो उस लाइन को हम ड्रॉ करते बिलकुल आराम से देखना किस तरीके से मैं आपर ड्रॉ कर रहू हूँ यह करो यहां तक गया है जो यहां तक गया है तो यह देखिए को यह लाइन बना उसके पाद सेहम लैट साइट भी वही लाइन बनाना है अब देखी कहां पर मैं बना रहा हूं और एक्जेक्ट आप भी वही पर ड्रॉ करना तो यह ता हुआ उसके बाद आप देखना नोस के जस्ट नीचे एक लाइन दिख रहे हैं यह वाली लाइन तो हम पहले उसे ड्रॉ कर लेते हैं यही सब चीब बारिकी पकड़न होता है और नोस के नीचे डार्क शेडिंग है यहां पर लिप्स पहले नहीं करूंग यहां ज्यादा इसन रिजन होता है फ्रेंट कभ हम कौन सा पॉर्ट्टन ड्रॉ करते हैं वें इरेज ग्रेट सम्टाइम माइड राइंग इस ऑल्सों इरेज सो अब शार्प इरेजर का यूज करो मतलब को ना होता है वहां पर यूज करो अब लिगां से यूज करो और ज्यादा प्रैसर इतना प्रैसर कि आपको खराब हो जाए कि कें यू रिपीट दा एप ऑफ ग्रीड हाँ ड्रॉइंग ग्रीड फॉर्ड आर्टिस यह सर्च करना ड्रॉइंग ग्रीड फॉर्ड आर्टिस आपको मिल जाएगा तो बाइसर बाइं इतना जल्दी वाइग तो चलिए अभी देख एल्द रॉप ग्रीड जाएं तो देखें ना यहां यहां पर लेप पहले नहीं बनाओं पहले हम रहे पहले लोओर लिफस इसका भी डिजाइन है तो अगरे को पहले तो हम को बेस्याइन मिल जाएगा कि एकजेट कहां से भूत आ है तो लाइन का इतना हाइट है यह डिश्टने उसके बार ढ्रकर जाएंगे अपरिप इस तरीके से इस तरीके तो अब हम बनाएंगी ऐब weekly यह ऐ आ गए तो इस तुछ मेजरमेट करना क काफ़ी ज्यादा मेजरेंड पढ़ेगा आपको यह और यहां पर थोड़ा यहां पर इस तरीके से डार्क है तो डार्क कर लेते हैं और बाकी अपर लिफ्स तो यहां डार्ट शेडी होगा लोवर लिफ्स पर थोड़ा लाइट शेडी होगा तो इत्ता ड्राव हुआ और यह जो एक्स्प्रेशन है जो हलका सा मिल रहे हमें उसे ड्रॉ कर लेते हैं तो यह इधर ड्रॉ किये और थोड़ा इधर भी ड्रॉ कर लिए अब फ्रेंट्स हम इसका जो डाढ़ी है जो कि काफी यूनिक है हम उसे ड्रॉ करते हैं अब यह आँ इस और फी डाणेमिक है डिस्क्रिप्शन में बस फोटो का लिंग है डिस्क्रिप्शन में फोटो का लिंग मिल जाएगा आपको एक बाद चैक करना तो अभी है आप देखना परन्टपर जो इसका दाढ़ी वाला पॉर्ट्शन है हम उसे ड्रॉ करेंगे तो कि यह फर्स्ट लाइन आप देख सकते हैं बिल्कुल सीधा नहीं है जिस शेप में ड्रॉ कर रहा हूं सेम आपको उसे शेप में ड्रॉ करना है यह सेकंड लाइन और यह हुआ थार्ड लाइन उसके बाद एक और लाइन गया है अब देखना वह किस तरीके से यह पहले एक छोटा सा लाइन बनाएं फिर थोड़ा सा साइड में यहां पर हम एक लाइन बनाएंगे और इसके नीचे भी हलका साइड तो यह और यह चीज़ सेडिंग पार्ट में हम अच्छे एक्स्प्लेंड करने वाले हैं तो सेडिंग पार्ट ज़रूर देखना और नीचे जहां तक है यहां तक है और इस साइड में भी हमको लाइन दिख रहे हैं कुछ उस लाइन को भी हम बना लेते हैं तो सबसे ज़्यादा होता है जो फेस में थैनों उसकी यहीं चीज होता है फ्रेंट सो यह रहा है इस आठ अड़ा जिन्दावाद थैंक्यू सो मज्ट थैंक्यू सो मज्ट सर इन वीच सीटी यू लिव अचिण aujourd च्ट्रेंज से ओंगों को यहां पिर इस साइट का लाइन को बना लेते हैं आँ अ कि अजो यह यहां पर इन्द दार को फोलो करेंगे तो काफी इसली आपको दिख्वत कि नहीं होगा यह बनाएं यहां पर डार्क लाइन दिख रहा है ध्यांस देखना मैं पहले उसे ड्रॉप कर लेता हूं थोड़ा के शेप ड्रॉप कर लिए उसके बाद यह इतना है अब फ्रेंट्स हम जो प्रेस का जो इनर आउंट लाइन है उसे ड्रॉप करेंगे आपको यहां पर अच्छी तरह के सिद्ध दिख रहा होगा थैंक्यू सो मुच फॉर फॉर्टी फॉर लाइक्स सो आट अड़ा मुर्दाबाद क्या बात है नाइस कमेंट है सो अभी फ्रेंट्स अब दिखना यहां पर मैं फेस का जो आउंट लाइन है मैं उसे ड्रॉप करते जाओंगा ना हो दिखें किस तरीकिसे में बना रहा हूं और अगर आपको रिफ्रेंस फोट्व को देख कर बनाने में प्रॉबलम होता है मदब अच्छी तरीकिसे ड्रॉण नहीं हो पता तो आप मेरे आउटलाइन को देखे कि किस तरीक से मैं बना रहा हूं यहां पर यहां को थोड़ा बना लेता हूं कि सूँए और तो काफ़ी सिंबल सब्सहीं है हूँ तो फेस के राइट साइड को बना लेते हैं और अपर यह देखिकी स्वेश्व है आ दे कि यहां से चूर्व है यहां पर खटम रिफ्रेंस पॉट्टो में भी आपको दिखEEP होगा कई बर मिस्टेक होता है कि हम मिहां से शुरू करते हैं पर खतम तो वो सब्व चीज महीं करना यहां पर के हमें फ्रेंब इरलेकर जो डिटेल पार्ट है हम ठोड़ां से बना लेते हैं यहां पे होगा उसे थोड़ांडार कर लेते हैं इ horrific पर इस तरीके से हैं पिर तो इसका ड्रेस ही है को तो यह इतना देखिए अब थोड़ा जो फुट उपर का एरिया है अब उसे ड्रॉआ करेंगे आपको कैसे एग्जैक बनाना है है यहां पर बताता हूं सबस्क्राइब सबसे ऊपर यहां पर यहां पर सबसे मार कर लेखे सबसे में आ और वो यहां तक उठंद रहा है अब में साब मान को मर्ज करना बस कर सो यह इस तरीके से उपर गया है किस तरीके से करो हुआ को यह और उसके बाद यहां होता है ना बच्पन में जब हम सीखते हैं प्लानल प्लाइन मिलाना है सेम वही तरीका यूज कि हम यहां पर थोड़ा मार्क करकर करके तो यहां पर इस तरीकी से उपर लेगा है हाउ टू कर्वेंस पर आर्ट वो तो मुझे भी नहीं पता क्योंकि मैं खुद कर नहीं कर पाता है सर आट कॉंपिटिशन हां जरुबी तो आट रिव्यू करेंगे सर विच कंट्री डू यू लिप एंड गुड इवनिग अ मैं रैपोर सब्सक्राइब यह ग्रीड वाला कौन सा एप है ड्राइंग ग्रीड फॉर्ड आर्टिस्ट नाम का एप है सो मैं वह यूज कर रहा हूं कि सो यहां पर थोड़ा फोर एड में कुछष डिटेल है वह बना ले एक श कर रहा है यहां पर थोड़ा शाइन है इस तरीके से हूं यहां श्राइब कर रहा हूं यह सब यह दिखी तरुके ज़ो कुछ-कुछ रहे हैं कहाँ पर कि देखिए मैं हलका-ख़एड करना हो जहाँ पर मुझे करना है शैटी ऐसका यहां पर देखना यह देखिए और यहां पर गाल देखना यहां पर एक्सप्रेशन देखना विए तो यह एक लाइन इस तरीके से बनाना जो कि हमें फोटोग्राफ में देख रहा है और यह कुछ लाइन है और भी लाइन तब एक दो तीन लाइन इस तरीके से बनाते हैं तो देखें एक्सप्रेशन मैच होने रखता है यहां पर हलकलके शैडिंग कर रहां जो की प्रॉपर हम करेंगे शैडिंग वाले पार्ट में और देखिए यहां पर बिल्कुल लाइट यूज कर रहा हूं यही ट्रिक होता है फ्रेंट जो मोस्टली आर्टिस यूज करते हैं प्रैसर कंट्रोल सिकते हैं प्रैसर कंट्रोल पर मैंने एक वीडियो बनाया आप शैडिंग वाला वीडियो देखना आपको अच्छी तरीके से समझ मैंगा सर्विच कैमरा डू यू यूज राइंग तो गुट यू राइंग इस गूट थैंक्यू सो मच थैनोस नहीं बैगल लग रहा है यह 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 यहां पर एक लाइन गया है चुकिंग हम श्रीक नोर कर देते कुछ चीज को और यह चाटिस इन सब चीज को फॉलो करते हैं कि कुछ कुछ सेडिंग कर रहा हूं है आप भी मार्क करते जाना कहा काओ कहने कर रहा हूं तक यह आपको भी काफी मतलब जब आप श्रीड़िंग करें तो काफ़ी पड़ें आप दिटिएल परट इस पर इह कर लेंगे कुछ बर लिएक कुछ चीज तो आप ऊपुसरीं प पॉर्शन बनाएंगे प्रेंड्स तो नीचे का भी काफी ज्यादा डिटेलिंग पार्ट है तो बिल्गों ध्यान से देखना प्लीज तेल में सर इन विस सिट्ट यू ली मैं रैपोर्ट शतिस गड़ से हूं वेन विल्यू ड्राइम धोनी अंटोल स्टोरी पोस्टर हां जरूर करूंगा मुझे इसका अच्छा था फोटो ही नहीं मिल रहा था लग्लें फोटो नहीं मिल रहता तो उत्ता जाता सर्च क करूंगा ताकि अच्छा फोटो मिल जाए सर कैमरा सेट आप टूर प्लीज हां जरूर काफी अच्छा आएगा मैं जब यह सब बनाऊंगा वालब सैट आप टूर बनाऊंगा तो काफी अच्छा लगए क्योंकि सब चिर्जुगाड़ वाले कुछ खर्चा नहीं है इस पर आपकी टूटेरल इस एक्सिलेंट साथ थैंक यू सो मज्ट थैंक यू अभी देखना फ्रेंट्स अ ब्रो मैं आपको फोटो भेजू कौन सा फोटो आप जोड़ भेजना तो अभी देखना नेक के पास का मैं ड्रॉ करूंगा तो यहां पर अच्छे से यह जो डार्क के रिया बस उसका शेप बना रहे हैं बखी डार्क तो हम करेंगे शेडिंग पार्ट में तो यह देखिए यह शेप है बिलकुल इस तरीके का और इसके शोल्डर को भी बनाते थोड़ा सा मैं यहां जूम आउट करता हूं ताक कि थोड़ा प्रॉपर नजार है कि इतना सही रहेगा कि आर्ट रिव्यू करो हाँ जरूर टॉम क्रूस की हाँ जरूर टॉम क्रूस का मैं बनाऊंगा प्लीज में का टुट्रोल आफ अर्जिंसी हाँ जरूर सथोड़ा पास ड्रॉप करो ओकी जरूर आपको अच्छी समझ मैं से लिए स्थोड़ा इस तरीके से लाइंगे जिस तरीके से मैं लाइंग बना रहा हूं से मुसी तरीके से फॉलो करते जाओ बस और लास्ट तक जरूर रुकना फ्रेंट क्योंकि लास्ट में मैं सिर्फ आप लोगों के चैट पढ़ने वालों आपका जो प्रॉब्लम है वह डाउट आप कमेंट करना मैं उसका सॉल्यूशन जरूर कुछ बताऊंगा कुछ ना कुछ तो हर चीज का प्रॉब्लम है तो करना तब आप प्रॉपर बना पाएंगे और ग्रीड मैथिट सबसे इजी मैथिट है प्रेंट आउंट लाइन के लिए तो यहां पर डार पॉर्ट्शन में बना रहा हूं प्रॉब आपने पेपर सीधा रखा है या वर्टिकल मैंने होरिजॉंटल रखा है प्रेंट्स सर आपकी एज क्या है ट्वेंटी फॉर अगी मैं देट एक हम नेक्स्ट करने शर्ट करें लिए और मैं लास्ट में लिए इसके पहले बाली स्ट्रिम में बदा राक policies न शुले में अब कि यह सूट है आप इसे अपने तरीके से भी बना सकते पर बस ज़्याद से जदा डिटेल पकड़ने की कोशिश करना कि इसमें डिटेल काफी ज़्यादा है और जित्ता ज़्यादा डिटेल पकड़ेंगे आप उत्ता जदा अच्छा लगेगा आपको पोट्रेट अभी तो बेस ही बना दिए तो इस सैट का थोड़ा इस सैट का एक एरिया कंप्रेट कर लेते हूं से उसके बाद उस एरिया में जाएंगे एक कलर ड्रोइंग बनाना है इसकी हाँ जरूर जर्ट प्लीस टैल हाउ टू यूज ब्रस हाँ इस पर मैं पर्टिकुलर टुट्रोल बनाऊंगा कि ब्रस किस तरीके से यूज करना और ब्रस यूज करने की क्या फाइल है कि अभी तो मैं इस से इस एरिया को कंप्रेट करूं कि अधिक कुछ लाइन सार टीटियल फ्रैंट आंटलाइन में बनाओं तरू सकते हो सेडिंग पर्ट में बनाते्हिस यह वाला पॉर्ट्शन होगा हम हम इसे कंप्लेट शेडिंग बनाएंगे बस यहां पर यहां पर इसका जो शेप है हम उसे दे देते हैं कि आप जो चैनल पर नए है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना अगर अच्छा लगता है तो जरूर करना लाइक करना विडिकों कि मैं अपना हंडर पर्सेंट दिनी कोसिस करूंगा बिल्कुल सो इस पॉर्शन को फ्रेंट हम शेडिंग पार्ट में करेंगे तो शेडिंग पार्ट आप इसका ज़रूर देखना मैं जल्दी लाइव आउंगा हो सके तो एक दू दिन की गैप में लाइव आते ही रहूंगा मैं तो इस एरिया को बनाते हैं और यहां पर एक लाइन है जो कवर करता है बोडी को यह अब हम इस एरिया को ड्रॉ करेंगे तो सबसे पहले तो यह जो कॉलर सा दिख रहा हमें यह रहा इस तरीके से लाइव फिटी लाइव हो गया सर हां फिप्टी वन हो गया है वाँ परस्ट टाइम ऐसा हुआ हंड़ेट और टॉप हंड़ेट थैंक्यू सो अपनिल थैंक्यू थैंक्यू सो मंच भाई आप यह एज में एकदम जख्कास ड्रॉइंग कैसे कर लेते हो बस प्रेंट प्रैक्टिस है एज मैंटर नहीं करता अगर आप जिस बेज में अगर आप तेरा साल के दस साल के हैं अगर आप दो साल अच्छे से ड्रॉइंग करते अच्छे से सिखते हैं तो जल्दी सिखेंगे नौट गुड बश्ट ढट ठीक है अगर जो एक प्रैक्टिस किया काफी ज़्यादा तो प्री हैं और ज्यादा टैम भी नहीं लगा इंप्रोड करने में तो आपको बताऊंगा किस तरीकी से मैं बनाया अब यहां पर देखना जो इसका जो हैंड है यह जो कवच है जो भी इस बोलते हैं मैं तो जानता नहीं नौट गूड बड ठीक है क्या ठीक है भाई आप गिववे कप करते हो मैंने अभी कुछ दिन पहले गिवे वीडियो डाला था और न्यू गिववे भी है आप महां पर चाके पार्टिशिपेट करना कमेंट करना न्यू गिववे लाते रहूंगा मैं और जुरूरी रहें कि सिर्फ स्केच ही बनाऊं हो सके तो मैं आर्ट मटेरियल भी गिवे कर सकता हूं और सुछ और अब आज आधे बनाएंगे और स्वेट करने कलेस Nuclear सबसे पहले आप देखना में हं का जो इतो है जो कौश है उसका जो शेम है क्गे पहले बना लीता हूं एक आप मिति यह आन से देखना किस तरीकिस में यह क। है यह शेफ है उसे ड्रॉक हरूंगा और फ्रेंट मैं बहुत जल्दी और टुटरियल बनाने वाला हूं जिस पर अभी यूजिब में काफी कम वीडियो है कि live किसी भी चीज को observe कैसे करते है लाइत पोड़ेट कैसे बनाते हैं उस चीज के बारे में मैं टुटरियल बनाने वाला हूं अभी मैं थोड़ा कुछ पहसे बाइड करना काफी जल्दी ड्रोब बनाने को कौसिस करूंगा उसे है एक सब्से पहले तो मैं ंड का ट्रोब है आफित्थे रघ्र हुंगम ऑपर तव्हें की उसका यह जो जो पांच जो भी लगते हैं आ पर वह को कि उसका जो यह शेप है इसे पहले ड्रॉव करते हैं तो आप ध्यान से देखना कि ग्रीड वाले इस ग्रीड के ग्रीड पर मैं किस तरीके से बनाता हूं सब सबसे पहला शेप है इस तरीके का है कि यह देखिए और फ्रेंट्स भले आपको यहां पर पांस्ट लग रहा होगा वीडियो मतलब जल्दी ड्रॉव कर रहा है लेकिन आपको ऐसा नहीं करना अगर पर्फेक्ट बनाना है तो बिल्कुल अच्छी तरीकी से टाइम देना है और बनाना है तो सबसे पहले यह शेप था जिसको हमने बनाया भाई रिप्लाइ करो ड्रॉव संजड़त हां जरूर नहां कक्कर का हां जरूर सर आप कौन से ब्रैंड का माटिरियल यूज करते हो सारे अलग अलग ब्रैंड के होते हैं पैंसिल अलग रिजर अलग शॉपनर अलग पेपर अलग सारे अलग अलग तो यहां पर जो डिफरेंट डिफरेंट शेप है जो हातों में उसे ड्रॉव कर लेते हैं बाकी लाइट लाइटिंग पार्ट वाला जो डिटेल्स है वह सब अब हम शेडिंग पार्ट में करेंगे अब यहाँ पर हम यह वाला पॉट्शन बना रहे हैं थोड़ा कर्व है अब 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 यह इतना कम्प्लिट हुआ अब अब इस तरीकी का शेप है यहाँ पर प्लीज स्पीक माई नेम सौरिया, हेलो सौरिया रीड माई कमेंट प्लीज आई टच यूर लेग्स हाँ पुजा है ग्रे हाँ जरूर बना हुँगा सो आगे का कम्प्लिट करते हैं मैं इसे हैंड पर ज्यादा कुछ डिटेल नहीं कर रहा हूं बिल्कुल जो में में शेप है उसे बस ड्रॉ कर रहा हूं बाकी तो शेडिंग वाले पार्ट में हम इसे अच्छी तरी कि इसे ड्रॉ करेंगे हैंड ही बनाने में काफी ज़्यादा टाइम लगी क्योंकि काफी ज़्यादा डेटेल है और यहां पर एक जो सरकल दिख रहा होगा तो यह वाला पॉर्ट्शन वह अभी मैं ड्रॉ करता हूं बिल्कुल ध्यान से देखना यहां पर बिल्कुल मैंने ड्रॉफ सा बनाया है कुछ ज़्यादा इटम डिटेल से नहीं बनाया है जो यह वाला पॉर्ट्शन है जहां पर यह चमक रहा हमें दिख रहा है यह हम शेडिंग पार्ट में अच्छी तरीके से करेंगे इसके लिए हम इरेजर यूज करेंगे वह अच्छी तरीके से करेंगा कि कहां पर किस तरीके से बनाना है कि सभी कुछ-कुछ शेप है हम बस शेप ड्रॉ करेंगे बागई तो हम लिए अच्छे से एक्स्प्लेंग करेंगे आप कमेंट करके बताना फ्रेंट जो हैंड का डिटेलिंग है जो उससे बनाऊं अभी या फिर शेडिंग वाले पार्ट में देखेंगे एक बार कमेंट करना शूड आई मैसेज यू इंस्टाग्राम है हेलो दर्शिट जा वाई आर यू नौट रीडिंग चैट पढ़ी रहा हूं चैट यू ड्रॉर रियलिस्टिक हाँ जरूर ड्राइक करेंगे रियलिस्टिक बनाने का हैं पर जो डिटेल है उसे अभी बनाया जाए या फिर पर बना दूंगा मैं वैसे अभी सिर्फ वन ओवर हुआ है पंदरबीस मिनट हम अराम से और बना सकते हैं तो अभी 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 हुआ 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 है तो अभी सर नेक्स्ट टैम संजद अभी अभी हां सो अभी कमेंट आ रहा है तो सर मैं खुदी को सर्वर हूँ चली यहां पर बनाते हैं जो यह वाला पॉर्चन है आपका जो डिटेलिंग पार्ट है पहले बनाते हैं अब शेप देखना किस तरीकी का यहां पर यहीं सब चीज आप अच्छे से डिटेल पकड़ेंगे तो काफी ज्यादा अच्छा लगेगा आपका पोट्रेट अगर आपको डिटेल्स देखने में फोटोग्राफ में देखने में दिख्का जाता है तो आप मैं जो लाइफ बना रहा हूं उसे फॉलो करना औ अब एक देखनटे में अप्लोड होई जाता है यूट्यूब पर तो आप वह भी देखके बाद में भी ड्रॉ कर सकते हैं बिल्कुल आराम से अगर बिच में आपको कुछ प्रॉब्लम होता है तब बिच में भी देख सकते हैं टूटोडियल यह वाला तो अभी देखे किस तरीके से मैं यहां पर बना रहा हूं अब जादे से जादा जो इसका डिटेल लाइन है उसे फॉलो करने की कोसिस करना और अगर नहीं हो पाता फॉलो तो कोई बात नहीं क्योंकि में अपना पोट्रेट होता है और इसमें थोड़ा बहुत मिस्टेक च सिखना ही है बाकी हम इस पर और बनाएंगे यह सब डिटेल किस तरीकी से हमें पकड़ना है तो यह हैंड का जो जो है सब्सक्राइब करना चाहते हैं वीडियो कॉल उनका भी एक्सेप्ट कर लेंगे क्योंकि अभी यूट्यूब पे तो में हमारा जो रिजन है वह हमें है आठ अच्छी तरीके से समझाना और इंस्टाग्राम में हम अच्छी तरीके से बात करेंगे तो इंस्टाग्राम पर अभी तक जिसने भी फॉलो नहीं कि आप फॉलो कर ले ना गाइस इट्स आट अड़ा नाम से यह इंस्टाग्राम अकाउंट भी सो इस तरीके का डिजाइन है फ्रेंज जरूरी नहीं कि आप एक एक चीज़ फॉलो करें मैं जित्ता डिटेल में से हो पा रहा है अभी मैं उत्ता वर्ट करों बागी सेम एक्जेक्ट भी बना सकते हैं कोई दिखकर नहीं तो अभी हैंड का इत्ता ही बनाते हैं बाकी इधर का डिटेल पार्ट काफी जादा है आप देख सकते हैं तो इसे हम शेडिंग पार्ट में कंप्लिट करेंगे और हो सके तो आप खुड ट्रै करना अगर आपसे हो पाई तो जरूर्व ट्रै करना है और नौट यूज इंस्टाग्राम तो आप सिर्फ आर्ट पर देखिए उस परपस के लिए आप बिल्कुल इंस्टाग्राम बना सकते हैं बाकी अधर काम के लिए तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इंस्टाग्राम इंस्टॉल करो लेकिन अगर आपको आर्ट सिखना है आप आर्टिस्ट लोग को फॉलो करो उस पर तो उस पर इसके लिए आप बिल्कुल इंस्टाग्राम यूज करो कोई दिक्कत नहीं लेकिन कुछ सिखने के लिए यूज करना बाकिया से सोचल मेडिया पर अप ध्यान ना देना कि आपको सिखना है तो ज़रूर आप इंस्टाग्राम कि लॉगिन कर लेना पूत में करेंी ज्टाइए यहां पर वहन करें हम यहां इसका कवाय चाहय से थोड़ा से बना लेते हैं उसके बाद आइस पर डी आंशम में बात में करेंगे नेक्स'S स्ट्रीम में या फिर मैं यहां पर कुछ डीटैल करूंगा और आपको फोटो भी इसका अगर आपको इस आउंटलाइन का भी फोटो चाहिए तो इसमें काफी ज्यादा दिक्कत होता है सब्शम爬 कर देना कर आपको मेरे रिफरेंस जो बनाया होए रिफ्रेंस आउटलेन चाहिए कि अब कमेट कर देना तो आपको बिलकुल सिर्फ आउटलेन आउटलेन दिखेगा तो काफ़ी ज्यादा हेल प्सक अब न इनका कव तो यहां पर जो शॉल्डर है इनका यहां पर कुछ गड़ बढ़ हो गया यह पॉर्ट्शन है अच्छा ठीक है ठीक हमने हैंड को थोड़ा छोटा बना दिया है यहां पर थोड़ा एरेस करना पड़ेंड एक सेकेंड प्लीज मेक ऑन हाउ टू कंवेंस पैरेंस मैं उस पर टूटरियल कैसे बनाऊं क्योंकि आपके पैरेंस अलग अलग होते हैं सब कि थिंकिंग अलग है तो उस पर क्या टूटर बनाऊंगें कि यहां पर थोड़ा एरेस करते हैं तो यह हैं यहां से स्टार्ट है इस तरीके से और इस बॉक्स से यहां कि यह हैंड अपना सौट पंविट इंद्रा आप कहां रहते हैं मैं रैपूर 36 गड़ से हूं अपने तो रैपूर तो सुना ही होगा जहां रैपूर पर सबसे दुनिया का मतब आय थी यहां पर जहां अनौंस की दुनिया का सबसे बड़ा इंडिया का जंड़ा है मतब देश का मतब देश का सो इस पॉर्चन को हम बाद में बनाएंगे यहां पर थम वाला पॉर्चन है थम को बना लेते जो इसका शेप है उसे ड्रॉ कर लेते हैं क्योंकि अभी मैं ज्यादा डिटेलिंग पार्ट बनाऊंगा तो काफी ज्यादा कच्रा होने वाला है इसलिए जितना जरूरी है अभी हम उत्ता ही बनाएंगे और अभी थोड़ी दिर में मैं बस आप लोगों के सिर्फ चैट पढ़ने वाला हूं आप लोगों से बात करने वाला हूं सौट आप दे दिया ब्रदर दे दिया सौट आप टू फन वित इंद्रा ड्रॉ आइरन मैंन का मैंने एक पोट्रेट बना है वह अब मेरे चैनल पर देखना अभी देखिए इतना कम्ट्रेट हुआ है जो थैनोस है इसका यह वाला पोट्षिन बना लेते हैं इसकी शूट का तो यह कुछ इस तरीके से बनेगा तो यह वाला पोट्षिन है और यहां पर डिटेल हम और करेंगे बाद में तो अभी देखिए हमारा जो आउंट लेन है इस तरीके का लग रहा है सब्सक्राइब कीजिए मेरे ब्लॉग चैनल को आर्टिस्ट पंकज ब्लॉग नाम से मेरे ब्लॉग चैनल थेंक्यू सो मच्छ नितिना ग्रवाल सर यूर बैस रीड माई कमेंट संजेदत का हाँ जरूर बनाऊंगा बहुं सारे बहुं सारे रिक्वेस्ट आगे तो मैं काफी ज़्यादा कंफ्यूज होते रहता हूं कि किसका बनाऊं तो आपको बिजबिज में कम्यूटी में लगेगा और में हमारा जो बेस आउंट लाइन है वह अल्मॉस्ट कम्प्लीट हो गया है तो अभी आप देख सकते कितना कम्प्लीट हुआ एक बर आपको थोड़ा पास से दिखाता हूं कि यह देखिए वह इस सूट पर तो डिजाइन पार्ट में अच्छी तरगे से करेंगे और इस एरिया को मैं ने छोट जए क्योंकि इसमें काफी ज़द्धा डिटेल है तो हम डिटेल करेंगे या फिर मैं ट्राय करूंगा कि मैं बाद में थोड़ा डिटेल वर्क कर लूँ यहां पर और आपको मैं फोटो भी दे दुगा तखिकि उसर बना सको सुपड़ भाइ थांक कि सो मच कुझ बएक डिषिंग बहुत ऑच्छय है थैंक्डियू सो मच को छूंत फञें हम सी प्रिक्षाई चैनल मेह फॉन मिनेट अब जरूच यह जरूToday और जबुए सब्सक्राइब करना अभी इस में बहुत का मलब 100 सब्सक्राइब नहीं है कि मैं यहादा पर हाइग कमेंट करता हूं अब कमेंट देखना एक कमेंट आएगा यहां पर कि एक सब्सक्राइब इन है तो यहां प्रद हम साउड रालो इत्तरी बणाएंगे आप्या कमेंट पड़ लेता हूं यहां पी कमेंट हैगा फ्रेंट हाए आप दिखना आइस पंकरढ़ से है तो अभी आपको दिखर होगा एक कमेंट आप इस पंकरव यह कि मेरा ब्लॉग चैनल एक रंट सो आप वो फॉलो कर लेना भाई अमताब बच्चन का शेडिंग पार्ट कंप्लीट कर दो हाँ जरूर जद्धी कंप्लीट कर दूंगा भाई कल मेरा सोश्यल ऑनलाइन एक्जाम है है आपका नाम राहूल सिंग है यहां पर आईडी नेम मुझे कुछ अलग दिखा रहा है इपर कमेंट करना है सब्सक्राइब क्यों अच्छे से दिलाने एक्जाम है आ अल्डा बेस्ट को सुंग्रास्ट लाइफ्स्टिय में जो कुंप्लीट किया था अब दिखा रहा है तो मुझसे जित्ता और इसका बैग्राउंड को शेड किया जो इसका पॉस्ट भी मैं डाज़ दूंगा फ्रेंट तो यह रहा लास्ट में जो लास्ट लाइब स्ट्रीम में जो हमने बनाया था काफी ज़्यादर डिप्ट्कार्ट होता है लाइब स्ट्रिम में इस तरीके से रियलिस्टिक वर्ग करना तो अब यह अपको लेंद दिख रहा होगा आप मेरे यूट्यूबर हो लव यूद्य से थैंक यू सो मजड़र थैंक यू सो मजड़ आप अगर इंस्टाग्राम पर हो तो मुझे करना दिया थैंक आपके सबस्क्राइब किते हैं बहुत कम है और यह अच्छी पे नहीं हूं भब bacon ल poziom यह यह नहीं देखते रहे वह ही एके अच्छी बात है लिए नहीं हूं भाइंस्टाप पर कोई बात नहीं लाइव ऑन यूटूब यूटूब पर लाइव आने के लिए कुछ ट्रैटेरियर है यूटूब तब आप लाइव आ सकते कुछ सब्सक्राइबर बेस आपको कम्प्रीट करना रहता है तब जाके आपका जो लाइव स्ट्रिम है वह लाइव स्ट्रिम में बनाया था यहां पर बैग्राउंड में थोड़ा रफ सा ब्लैंड कर दिया हूं अगर इसे मैं एक बार थोड़ा दिखा था मोबाल यह हमने लास्ट लाइव स्ट्रिम बनाया था आप सो यह देखिए और काफी लोग इसे बनायाते फ्रेंट्स वह काफी ज्यादा अच्छा लगता है इस मोग मैं साथ में हाँ स्मोग भूल गया हूं इसके स्मोग भी कंप्लीट करूंगा यहां पर तो यह थल हमारे लाइव लास्ट जो हमने कंप्लीट किया फर्स्ट लाइव स्ट में जो हमने पूरा पोर्टर बनाया सो मैं इसका पोस्ट भी डालने वाला हूं और सर्व वह वाइड डॉंट क्या है वाइड डॉंट यह जो बैग्राउंड में है यह पेपर का टोन है जो काफी ज़्यादा रहा है तो मैंने इस तरीक से फिल नीकिए यहाँ पर एक और लियर लगाऊंगो तो वाइड डॉट वह है हट जाएंगे अब बाई बाई ब्रो पढ़ने जा रहा हूं हाँ जुरूर पढ़ाई करो all the best सर आप मेरे फेवरेट आर्टिस्ट एंड ड्रॉइंग सर हो थैंक्यू सो मज मैं आपकी घर वालों को बोलता हूं पंकर सर ड्रॉइंग ले रही है मेरे ड्रॉइंग सर मैं मेरे घर हाँ सो थैंक्यू सो मज अच्छी बात है चलो एक आपको आर्ट क्लास मिल गया मेरे मेरे थ्रू काफी अच्छी बात है सर वो छोटे वाइड डॉट्स क्या है वो बैग्राउंड मतब जो पेपर है काफी रफ है उसके कारण वैसा डॉट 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 आ रहा है बाई राहूल सर सूपर्ब ड्राइंक्यू सो मज अच सर रिप्लाय मी आपका सोरी मैंने चैट नहीं पड़ा उपर उपर गया साथ सर मेक विदियो इन हाउ टॉट ड्रा टाइगर शॉप मैंने एक पोट्रेट बनाए जिसके और रेक ब्न कर सकते हैं बिल्कुल ए्रेज कर लेना आप चाहे तो जिसे अभी बन गया आप बिल्कुल एरेज कर सकते हैं और ट्राय करना कि आपका जो ग्रिड है वो मतलब जो आउंट लाइन बना है वो एरेज ना हो आप जहां से देखना मैंने देखा है दोनों वीडियो टाइगर श्रॉब का हां सो जो अभी तक नहीं देखा है जरूर देख लेना और जिन्होंने आँ मैं जरूर वरुरुन धवन का बना दूंगा वीडियो बना दूंगा पर्टिकुलर एक अरे वां मस साइमोजी भेजा है रहुल ने तो एक घंटा पंदर मिनिट होने वाला है तो दो तीन मिनिट और देखते हैं जो भी आप प्रोंगे कमेंट से आप कमेंट करो मैं जल्द से पिक करते नहीं बनेंगे कि मेल से मैं पिक करूंगा तो मुझे सर्च करना रहता तो इंस्टाग्राम पे साथ मैं अच्छी तरह किसे सर्च ना कर पाऊं गीवे में हाँ जरूर पार्टिसिबेट करना और आप जरूर शेयर करना अपने फैमिली में फ्रेंड्स में उनको भी अगर उनका नाम आगया तो वो आपको थैंक बोलेंगे कि आपकी वज़े से मेरा पोर्टर बना है तो वो आपकी तरफ से गिफ्ट हो जाएगा उनके लिए तो कि उसपे चैनल पर और वहां पर रूल्स मैंने बताया है बस आपको कमेंट करना है जिसके थरू मैं आपका कमेंट करूंगा आपका नाम आएगा और अपना फोटो मेल कर देना है बस कुछ ज्यादा कुछ जंजाटी नहीं है फोटो भेजो और कमेंट करो कि जог को अगंदो कि यह फूथ थन्न के लिएक अ sì a dram blij Nich only करना अगर जहां जहां पे हाइलाइट्स लगाने स्मोक अ बनानाँ महां पर प्लैक्पलै नहीं करना बागी अधर जगह पर अब प्रेसर अप्लाई कर सकते हो दिल से लव यू बाई लव यू टू ब्रदर बाई गिवे में पाटिसिपेट कैसे करते हैं सो मैंने अभी बता दिया सो जग दिश होई है थैंक्स वेलकम वाउ थैंक्यू सो मज़ सर कितने फोटो सेंड करना है के तिन सेंड कर दो कोई भी कोई बीपर आप दो सेंड कर दो मुझे लगकीघा मैं बना वैंवो बना लूगा को आपको बनवाना है वह बस प्यांड क्लेइन होना चाहिए एक डो ईटोंट नओ टूम एल कैसे करते हैं एक बार यूट्यूप पर सब् Isaiah कि अवाप इसे करते हैं तो आपको समझ में आजएगा यह तो आपको गिभवे में भी पार्टिसेपट करने मिल जाएगा तो आप वह ज़रूर सिखना क्योंकि कि मेल करना आपके आगे लाइफ में भी काफी ज़्यादा आने वाला है चाहिए तो काफी अच्छी बात होगी टेक माइं नेम प्लीज ड्रॉविद प्रक्याइट ड्रॉविद प्रक्याद आइविस आइविन दा गिवे ऑल दा बेस्ट क्योंकि आपका बेग्राउंड बहुत डार्क बना है तो प्लिस टेल में हाव कैन आई यूज पैंसिल और टैन बी और एड़ बी जिसे एड़ भी पैंसिल से आप एक लियर लगा है उसके बाद आप उसे अच्छी तरीके से ब् करना और कभी भी फास्ट पास्ट शैडिंग नहीं करना बिल्कुल आप से करना एक एक चीज को अच्छी तरीके से क्विल करना और अगर आपको लगेगा कि और डार्क हो जाएगा क्योंकि आर्ट लाइन का पैंसिल अल्रेड़ी काफी ज़्यादा डार्क होता ही है जानते हैं लॉगडाउन हो गया कुछ चीज डिलीवर का मतलब ट्रांस्पोर्ट काफी ज़्यादा इपक्ट पड़ा है सारे मठेरस महंगीर हो गया है सर्ट टेक माइनेम ले लिया ब्रदर ड्रॉवित प्रख्यार्थ कि ड्रॉवित प्रख्यार्थ तो जो सर्मेरा फोटो सेंड करना है या मैं आठपर का आंगु वाले विनर में आप अपना फोटो अंड कर सकते हैं चरहिंट ऐसरी नहीं कि आप अपना फोटो करें आपको जिसका बनवाना में एक गंटा 19 मिनट हो गया और 67 लाइक हो गया है सो थैंक यू सो मच एक काम करो तिन लाइक और कर दो सो 70 लाइक हो जाएंगे तो काफी अच्छा लगेगा आज के लाइव स्ट्रीम में तो मुझे मज़ा ही आ जाएगा फिर 70 कर दो फिर लाइव स्ट्रीम खतं कर सकते हैं कल तो नहीं अभी मैं ड्रॉ करूंगा जो मैंने क्या था क्रिस का ज्याने मैंने पोर्ट्रेट बने अधा उसे शेडिंग करूंगा और अच्छे से एक्स्प्रेंट करूंगा उसके बाद मैं तुटार बनाऊंगा और डॉन्ट लाइंग विलांग तो इस मूव यहीं ज्यादा फेमास है कर दिया लाइक सेवंटी लाइक हो गया और एक डिस्लाइक में चल गया तो सेवंटी बन गया ओडिस्लाइक सेवंटीवन लाइक सो कोई बात नहीं कि अपना तो लाइक का एरिया सब्सक्राइब है चलिए कोई बात ने जिन्होंने डिस्लाइब किया उनको भी थैंक्यू सो मच वे लाइब स्ट्रिम देखने के लिए और आपके उपनियों से पता चलता है कि आपको कैसा लग रहा है उच्छे लाइउग देखना या फिर आप मेरा चैनल देखेंगे तो जरूर मिल जाएगा वरंधरहुन का स्केज बनाओ हाँ जरूर इसका वरुंद्धवन का मैंने बहुत पहले बनाया था टुटोरियल सो वह भी आप देख सकते हैं हो टू ड्रॉर रियलेस्टिक हेयर विथ वन पैंसिल उस पर मैं बनाओंगा फ्रेंड बस वन पैंसिल जो हो वह आपका डार्थ होना चाहिए बाक मैंने बहुत पहले बनाया था उस पर खुटोरियल तो वह देखना अगर नहीं मिलेगा तो मैं वैसे भी नए बना दूंगा सच में थैंक्यू सो मज़ चलिए यहां पर हम यहां पर अपना लाइव स्ट्रिम खतम करते हैं क्योंकि एक मिनट बाइस एक घंटा बाइस मिनट फॉर्ट हो गया और थैंक्यू सो मज़ फॉर कमिंग लाइव और नेक्स्ट लाइव स्ट्रिम भी मैं काफी जल्दी करूंगा सर रोज लाइव करो रोज लाइव तो पॉसिबल अभी तो पॉसिबल मतब ट्राय करूंग कि कर पाऊं अभी इसका शैडिंग पार्टिस्टा करूं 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 कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्स्राइब करना और इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इट्स आटडडा नाम से ही है और मेरा एक ब्लॉग चैनल है आटिस्ट पंकज ब्लॉग वहां पर भी आप सब्स्राइब जरूर करना यू आर ग्रेट थैंक्यू सो मच अब सब्सक्राइब करें अब सब्सक्राइब मिलते हैं नेक्स लाइव स्ट्रीम में तब तक के लिए बाए टेक क्यार थैंक्यू सो मच पर कॉमिंग थैंक्यू थैंक्यू सबीको बाए